जा एक तरफ इसराइल ने हमास लोही नी नदियो वहड़ावी रहाच है हवाई हुमलाओ आख्याखा विस्तार ने खंडेर बनावी रहाच है ए युद्ध भुमी इसराइल नी धर्ती पर फसाईली बस सो बार जिंदगी सुरक्षित स्वदेश परत फरीच है अने दरीक व्यक्तिये पोतानी आखो सामे जोईलाई दर्दने वर्णवी उचे अने जारे दर्द वर्णवाई रहू हतू स्वदेश परत आबवानी खुशी व्यक्त कराई रही आती त्यारे आखनो खुनो भीनो हतो अने गले डुमो भराई गवातो आज शोर श्वास शान थ्यानो खे आजोश जीव बच्यानो खे अने आज जैजे कार परिवार साथे हेम खेम स्वदेश परत परियानो खे इजरेल में जारी युद्ध के हालात के बीच वहां रह रहे भारतियों को निकालने की प्रक्रिया शुरू हुचिकी है और पहले जत्थे के रूप में तेल अवीब से करीब 200 भारतियों का जो दल है इस्पेशल फ्लाइट से इंद्रागांधी अंतरराष्टी हवाई अड़े पर पहुच चुका है आप देख सकते हैं कि कितनी बड़ी संख्या में लोग यहां पर आये हैं एरपोर्ट माथी जैम जैम एक बाद एक व्यक्ती बहार आवती गई टेम टेम एरपोर्ट पर खुशियों चभाती गई कोई एक लू तो कोई संतान साथे कोई जीवन साथी साथे तो बड़े कोई परिवार साथे आवियू अने भारत आव्यानी खुशी साथे नजरे जोयला दर्दनी कहानी वर्णवा लागया तो बहुत टेंस्ट है कि हमें आदत नहीं इन सब चीजों की तो जब भी सारेंव वच्थे हैं कुछ इसा होता है तो हम लोग बत पैनिक हो जाते हैं स्टुडेंट की बीच में थोड़ा पैनिक हो जाता है लेकिन वहां की गवर्मेंट या वहां हमारी उनिवर्स्टी ए आधी रात को मैसेज आता है कि आपकी फ्लाइट कंफर्म होगे या पाजी तो हम तुरन बैक्पकर का गए जितने आसे कि उतने आपाएं तो हम लोगों के उधर तो बहुत सारे रॉकेट साय एक लास्ट वान वीक में और हम लोगों को कुछ पता नहीं था वन फाइन मॉर् जब इस तरह के राकेट अटेक हुए तो आपके लोगों के मन में क्या फेलिंग थी हम लोग घबराय हुए थे आफकोर्स, वे वेरी स्केर्ड और धीरे जब इसराइली जो हमारे जो कॉलिग्स हैं उनसे बात हुई उनको भी कुछ पता नहीं था तो बाद में पता चला कि अच्छे टाइम पर इवे उठाइगा कापी अच्छा और हम आशा करते हैं कि हमेरे बाकी साथ ही भी जल से जल्दी हाँ पर आजाएं तो कोई उजबल भविश्यना सपना साथी इसराइल अभ्यास माटे गया हता परन्तो आब अब सो बार मुसाफरों माए के उपन कपल हतू जी इसराइल फरवा अने दिकरी ने मलवा गया हता परन्तो युद्ध स्थती माँ पसाई गया हता युद्धनी आग वच्चे थी सुरक्षित अने सही सलामत भारत परत परियानी खुशी दरेक चहरा पर सपष्ट जुआ मली अने आखुशी माटे दरेक व्यक्ती ओपरेशन अजय माटे भारत सरकार नो आभार मानी रही छे साथेज इसराइल माँ फसाईला अन्य भारतियोंने परत लावानी गुहार लगावी रहा छे अने इसराइलना लोकों माटे राथना करी रहा छे ब्यूरो रिपोर्ट संदेश नीज अने इसराइल मा जे भारतियों फसाईला छे तेनी माटे केंद्र सरकार द्वारा ओपरेशन अजय शरू करवामा आव्यू अने तेल अव्यू थी करनके त्यास सउथी वतारे भारतियों वस्वाट करे छे बस्तो बार भारतियों ने दिल्ली लावामा आव्या छे विशेश फ्लाइट मारपते बस्तो बार भारतियों पहुंचिया छे दिल्ली अएरपोर्ट इसराइल हमास वचे यूतमा भारतियों फसाया हता भारतियों पासे थी फ्लाइट नो भाडू वसुलवामा नहीं आवे सवारे पांच वागिन 58 मिनीते पहली फ्लाइट दिल्ली एरपोर्ट खाते पहुंची हती केंदरे मंत्री राजू चंदरशे खरे एरपोर्ट पर भारतियों ने आउकार्या हता इस्राइल मा अधार हच्चार करता वधू भारतियों फसाला चे तेमने एक बाद एक फ्लाइट द्वारा दिल्ली एरपोर्ट लावामा आउशे इस ओते साटा प्र है आपने से अबाटोपmer देख भारतियों फ्लाइब श्क्याइभा हूं प्लाइपोर्स 500 के हाले अधर उन्यकाइव भंख दान lumin notabia और सुनक प्रोबना है तरह एंपेज दो हैक वार्ण भूल, वह जा सब्साहां कर दो जान प्रूबने हैं, वह तू आपके से दी साथ में वारे हैं, पूल खेया के वारे हैं, मुझा, प्रहेता, भीय। और सुनक प्रिश के देखादानी जा हैं, जाँ प्राण दो हैं, जा कोछ ऑन आप इसकाल प्राइब बात्राइब को जो अव्य चीज थे में कि झालेशों अविजेशों काम्यों कि प्राइब धिए भूमात्र भी एंजेट भीर में इंजेटेंट से अथल्डब घंविश्तव नियुक्षे युवासर नचिज भीर में अविटेंड देडाली के पीज़ चीज़ फ्लाइट मार्फते बसो बार बार्थियों डिली पहुंची गया शे इस्राइल हमास बच्च्चे युद्मा फसाया था बार्तियों जैने दिली भारत रस्वदेश पर अतलावा माव्या शे भारतियों पासे थी फ्लाइट नो बाडू वसल वामा नहीं दिल्ली एर्पोर्ट पहुंची गई हाती। इज्रेयल में जारी युद्ध के हालात के बीच वहां रह रहे भारतियों को निकालने की प्रक्रिया शुरू हो चकी है और पहले जथे के रूप में तेल अवीब से करीब 200 भारतियों का जो दल है इस्पेशल फ्लाइट से इंद्रागांधी अंतरराष्टी हवाई अड़े पर पहुच चुका है आप देख सकते हैं कितनी बड़ी संख्या में लोग यहां पर आये हैं वैसे वैसे समिक्षा की जाएगी और अगर जरूरत पड़ी तो एर इंडिया के साथ जो एर फोर्स है उसका भी उसके भी बिबानों का इस्तेमाल किया जाएगा यहां पर कुछ स्टूडेंट हैं और जिसमें अधिकतर स्टूडेंट हैं पहले जथे में वही बड़ी संख में उधन मैं पढ़ती हूं बेंगुरियोन उनिवर्सिटी गाजा सी कितनी दूर पे फिस्ट किलोमेटर सक्षिली वहां पर किस तरह के हाला थे तो हम लोगों के उधर तो बहुत सारे रॉकेट साय एक लास्ट वान वीक में और हम लोगों कुछ पता नहीं था वान फाइन और धिरे धिरे जब जब इस्राइली जो हमारे जो कॉलिग्स हैं उनसे बात हुई उनको भी कुछ पता नहीं था तो बाद में पता चला कि सश्वक फर एर्यून था एपर रसे निवा कांटरी आन यू ज़िए तो दो फिस्ता निवा करिपनल, ब्रिछान को अदート नकार, उलस इसलिएट को गर्वार जोन गर्वाक्त चटा पर जानके टाणने को, वीधा बस्गे आने गांस। और मिलों बोलने बेर जामने amplis से उनसल्डाए लिए आप लोग आपरेशन के लिए लड़ रहा है क्योंकि वो रिजर्व आर्मी में है तो उनको देश बुलाए तो उनको जाना ही पड़ता है So they are fighting on the border. I really hope the best for them. And I'm worried for them. I hope for peace basically. Thank you. Okay, what's your name? Somadri Samantum. Where are you living in India? I'm in West Bengal. आप लोग ओपरेशन अजय के ताथ यहां पर आया हैं. तो इंडियन गवर्मेंट को आप क्या कहना चाहिए? I'm actually, हम लोग बहुत ही थैंक्फूल एंडियन गवर्मेंट और अच्छली जब से आटाग हुए तब से इंडियन अबसी इस्राइल वाले, they are very active. हम लोग के जो भी प्रॉब्लम से सारे सॉल्ब कर रहे थे, हमारे साथ कॉंटक्ट में थे, so we are really thankful to Indian government. मैं संजीत हूँ, वेजबंगल से हूँ, बेंकुरियन उनिवर्सिटे से स्टाड़ी करता हूँ, तो इंडियन government को थैंक्स बोलना चाहता हूँ, क्योंकि, you know, सही टाइम में हामें फ्लाइट बेजा, otherwise बहुत ज़्यादा फ्लाइट कैंसल हो रहा था, तो it's really saved us, like, you know. मुझे पहुचके, आप लोग इस्राइलियों को क्या कहना चाहेंगे? कोई आपका special wishes है? Yes, we want the Israelis to be very safe and these are very difficult situations, so we pray for them, we pray for their families and there are also many volunteer organizations that are arranging food, shelter for the Israeli, military services, so we pray for them and we hope that the war that is currently going on comes very soon. My name is Posh Ali Mukherjee, I am student of Ben Gurion University and from India, I am staying in West Bengal, thank you. अजय चलाया जा रहा है, उसके बारे में अभी सिर्फ वही लोग भारत लाया जा रहा है, जो भारत आना चाहते हैं. इसराइल में करीब 18,000 भारती रहते हैं, भारत सरकार के तरफ से कहा गया है, कि जैसे जैसे हालाद बदलेंगे, उसकी समिक्षा की जाती रहेगी.